हेलो एवरीवन, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी सोनम मैम। बच्चों, पाठ एक हाथी और चूहे में आपने संयुक्त व्यंजन सीखे थे, जैसे क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। और आज हम पढ़ने वाले हैं द्वित्व व्यंजन। हाँ जी बच्चों, हमारा आज का विषय है द्वित्व व्यंजन। तो चलिए बच्चों, जल्दी से अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक में पाठ तीन का पृष्ठ नंबर पैंतीस निकालिए। शब्द ज्ञान, द्वित्व व्यंजन। दिए गए शब्दों को पढ़िए। कच्चा, गुस्सा, मुरब्बा। बच्चों, क्या आपको पता है इन सभी शब्दों में क्या समानता है? मैं आपको बताती हूँ। इन सभी शब्दों में बीच में आधा अक्षर और अंत में पूरा अक्षर है और ये दोनों अक्षर एक जैसे हैं। देखिए बच्चों, हम और आप रोज बहुत सारे लोगों से बात करते हैं और हमारी बातचीत में जब हम बात करते हैं तो उसमें कुछ शब्द ऐसे आते हैं जिसमें एक व्यंजन दो बार पास आ जाता है। तब हम पहले व्यंजन को आधा और दूसरे व्यंजन को पूरा लिखते हैं, जैसे छत्ता, मक्का, डिब्बा, बल्ला, गन्ना, बिल्ली और बच्चा। बच्चों, जो व्यंजन आधा लिखा जाता है वह हल्का बोला जाता है और दूसरा व्यंजन पूरा बोला जाता है। बच्चों, अब आप यहाँ देखिए, इसमें ड के नीचे एक चिन्ह लगा हुआ है। इस चिन्ह को हम हलंत कहते हैं और जिस व्यंजन के नीचे हलंत लगा दिया जाता है वह भी आधे व्यंजन की तरह ही बोला जाता है। आओ बच्चों, इससे जुड़े कुछ शब्द पढ़ते हैं और देखते हैं कौन सा व्यंजन हल्का बोला गया है। ढक्कन, इसमें क व्यंजन दो बार आया है। पहला क हल्का बोला गया है और दूसरा क पूरा बोला गया है। ढक्कन।
बच्चा, यहाँ च दो बार आया है और पहला च हल्का बोला गया है और दूसरा पूरा बोला गया है। लट्टू, यहाँ ट दो बार आया है और हलंत वाला ट हल्का बोला गया है और दूसरा ट पूरा बोला गया है। हम और भी उदाहरण पढ़ते हैं, जैसे गुड्डा, छत्ता, गन्ना, कद्दू, ठप्पा, गुब्बारा। तो बच्चों, अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक का पृष्ठ नंबर 36 निकालिए। दिए गए चित्र का नाम कहानी में से ढूंढकर लिखिए। आहा, ये तो लड्डू का चित्र है, तो यहाँ पर लड्डू लिखिए। तो बच्चों, दो एक जैसे व्यंजनों को द्वित्व व्यंजन कहते हैं। इसी के साथ बच्चों, आपको हिंदी के पाठ्य पुस्तक में आओ करे चार और आओ करे पांच करना है और अपनी हिंदी की अभ्यास पुस्तक में मेरी बारी एक करना है। बच्चों, प्रत्येक पृष्ठ की छवि आपको प्रदान की जा रही है। अपना कार्य बड़ी सफाई से और पैटर्न के अनुसार करें और दिए गए अनुदेश को ध्यान से पढ़िए। घर रहें, सुरक्षित रहें। Bye bye.